आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है रायसेन जिले की चिट्ठी आलेख विनीत माहेश्वरी वाचन स्वर दीपा सिंह। रायसेन जिले में 17 सितंबर से प्रारंभ हुआ स्वच्छता ही सेवा अभियान 2 अक्टूबर तक जारी रहेगा। स्वच्छता ही सेवा अभियान में इस साल स्वभाव स्वच्छता, संस्कार स्वच्छता थीम रखी गई है। रायसेन जिले में स्वच्छता ही सेवा अभियान के तहत ग्राम पंचायत स्तर पर जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। रायसेन के महामाया चौक पर रायसेन जिले के प्रभारी मंत्री नारायण सिंह पंवार ने स्वच्छता ही सेवा अभियान के तहत श्रमदान करते हुए स्वच्छता का संदेश दिया। कलेक्टर अरविंद दुबे ने कहा कि स्वच्छता ही सेवा अभियान शासन का महत्वपूर्ण अभियान है। अभियान में नागरिकों को स्वच्छता शपथ दिलाई जाएगी और सामूहिक श्रमदान भी किया जाएगा। जिले में एक पेड़ मां के नाम अभियान के तहत निरंतर पौधरोपण के लिए अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें पर्यावरण संरक्षण का संदेश दिया जा रहा है। रायसेन के शासकीय कलेक्ट्रेट स्कूल परिसर में जिले के प्रभारी मंत्री नारायण सिंह पवार ने पौधा रोपकर पर्यावरण संरक्षण का संदेश दिया। उन्होंने कहा कि पर्यावरण संरक्षण की दिशा में प्रधानमंत्री NARENDRAMODI द्वारा पहल की गई है और एक पेड़ मां के नाम अभियान के तहत लाखों की संख्या में पौधरोपण करते हुए उनकी देखभाल किए जाने का संकल्प भी लिया गया है। रायसेन जिले में पहला प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र शासकीय जिला अस्पताल में प्रारंभ हो गया है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI के 17 सितंबर को जन्मदिन के अवसर पर प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र की सौगात रायसेन जिले के वासियों को मिली। प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र पर मरीजों को सस्ती दवाइयां उपलब्ध होगी। केंद्र के शुभारंभ अवसर पर रायसेन जिले के प्रभारी मंत्री नारायण सिंह पवार ने कहा है कि आम आदमी को सस्ती और गुणवत्तापूर्ण जेनेरिक दवाइयां उपलब्ध कराने की दिशा में ये सरकार का महत्वपूर्ण प्रयास है। यहाँ मरीजों को ब्रांडेड दवाओं की तुलना में 50 प्रतिशत से 90 प्रतिशत तक कम दाम पर दवाइयां उपलब्ध होंगी। जिले में एक सितंबर से तीस सितंबर तक राष्ट्रीय पोषण माह के तहत जागरूकता गतिविधियों का आयोजन किया जा रहा है। महिला एवं बाल विकास अधिकारी दीपक संकत ने बताया कि जिले में आंगनबाड़ी केंद्रों में महिला एवं बाल विकास विभाग, स्वास्थ्य विभाग, शिक्षा विभाग, आयुष विभाग सहित अन्य विभागों के सहयोग से जागरूकता गतिविधियां आयोजित की जा रही हैं। आंगनबाड़ी केंद्रों पर प्रत्येक मंगलवार को मंगल दिवस मनाया जा रहा है, जिसमें गर्भवती महिलाएं और बच्चों का वजन लिया जा रहा है, जिसमें कम वजन वाले बच्चों को चिन्हित करते हुए आवश्यकता के अनुसार दवाइयां दी जा रही हैं। अधिक कम वजन वाले बच्चों को पोषण पुनर्वास केंद्र भेजा जा रहा है, जिसमें इक्यानवे प्रतिशत बच्चे पूर्णतः स्वस्थ श्रेणी में आ रहे हैं। शासकीय आईटीआई रायसेन में उद्यमिता विकास कार्यक्रम पर कार्यशाला का आयोजन किया गया। इस कार्यशाला में जिला उद्योग एवं व्यापार केंद्र रायसेन के प्रबंधक सेंट आर सिटी के निदेशक राकेश कुमार, जिला रोजगार कार्यालय के अधिकारी, काउंसलर और प्रशिक्षणार्थी तथा हितग्राही सम्मिलित हुए। इस कार्यशाला में अधिकारियों द्वारा शासन की महत्वाकांक्षी योजनाएं, मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना, पीएम विश्वकर्मा योजना, पीएम स्वनिधि योजना, मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना और अन्य योजनाओं के बारे में जानकारी दी गई।
रायसेन में नेत्रदान के प्रति आमजन को प्रेरित किए जाने के लिए जिला प्रशासन, स्वास्थ्य विभाग, रेडक्रॉस सोसायटी सहित स्कूली विद्यार्थियों द्वारा जागरूकता रैली निकाली गई। जागरूकता रैली को स्थानीय गर्ल्स स्कूल से जिला पंचायत सीईओ अंजू पवन भदौरिया ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। रैली का समापन जिला अस्पताल परिसर में हुआ। समापन अवसर पर आयोजित कार्यक्रम में रायसेन कलेक्टर अरविंद दुबे ने स्कूली विद्यार्थियों को नेत्रदान का महत्व बताया। रायसेन में केंद्र और प्रदेश सरकार द्वारा संचालित की जा रही विभिन्न जन कल्याणकारी योजनाओं का सफल क्रियान्वयन करते हुए निर्धारित समयावधि में पात्र हितग्राहियों तक लाभ पहुंचाया जाए। ये निर्देश मछुआ कल्याण और मत्स्य विकास विभाग के राज्य मंत्री तथा जिले के प्रभारी मंत्री नारायण सिंह पवार ने कलेक्ट्रेट सभाकक्ष में आयोजित विभागों की समीक्षा बैठक में जिला अधिकारियों को दिए। उन्होंने कहा कि हितग्राहियों तक सुगमता से योजनाओं का लाभ पहुंचे, उन्हें इंतजार न करना पड़े। रायसेन जिला न्यायालय एडीआर भवन में न्यायाधीश एवं सचिव जिला विधिक सेवा प्राधिकरण राजीव राव गौतम की उपस्थिति में पहचान सप्ताह के अंतर्गत ट्रांसजेंडर समुदाय के हितार्थ समीक्षा बैठक का आयोजन किया गया। जिला प्राधिकरण के सचिव राजीव राव गौतम द्वारा बताया गया है कि इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य ट्रांसजेंडर समुदाय की समाज में स्वीकार्यता बढ़ाना है और ट्रांसजेंडर समुदाय को विधिक अधिकारों तथा शासन की योजनाओं का लाभ दिलाना है। जिले की चिट्ठी समाप्त।